तो हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप सब लोग? I hope एकदम मस्त हो भाई हमारे सामने प्रेजेंट है tvs Ronin की 225 सीसी की ये बाइक। भाई बाइक चलाने में बहुत ज़्यादा स्मूथ है। अभी मैंने इसको राइड किया है। आपको आज की इस वीडियो में टोटली इसका ride comfort, detail review, milege कितना देती है, चलाने में कैसा है, सस्पेंशन कैसा है, इसका ब्रेकिंग कैसा है, कंप्लीटली आपको tvs Ronin के बारे में इस वीडियो में बताने वाले हैं। So let's start the video. और अभी तक आप लोगों ने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो फटाफट चैनल को सब्सक्राइब कर लो, क्योंकि हमारे चैनल पे आपको प्रतिदिन गाड़ी से रिलेटेड जानकारी देखने को मिलते रहती है। तो भाई बाइक तो आप हमारे सामने यहाँ पे देख रहे हो। अब इसमें क्या कुछ चेंजेस है सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ। तो ये देखो, सबसे पहले इसका की आप देखोगे ना तो आपको tvs Ronin का कुछ इस तरीके का की मिलता है, बिल्कुल आपको वेब की में मिलता है। ये देख रहे हो वेब की, काफ़ी ज़्यादा अच्छा आपको इसका वेब की लगेगा। सेफ्टी के मायने से भी बात करें तो आपको प्राइवेसी में बहुत अच्छा है, वेब की है, कोई भी दिक्कत नहीं है। इसके साथ साथ इसका सबसे पहले भाई आपको एग्जॉस्ट सुनाते हैं। हमारे बहुत से भाई लोग सबसे पहले एग्जॉस्ट सुनने के लिए बहुत ज़्यादा उत्सुक रहते हैं कि सबसे पहले ये tvs Ronin आवाज़ कैसा करती है। ये देखना, ये देखो इसका नॉर्मल साउंड है। अभी थोड़ा सा इसके एग्जॉस्ट को बढ़ाते हैं। तो ये था इसका एग्जॉस्ट साउंड। अब आप बताइए कमेंट करके कि कैसा लगा आपको ये tvs Ronin 225 cc का एग्जॉस्ट साउंड। इसके बाद हम लोग बात करते हैं सबसे पहले इसके फ्रंट साइड से। फ्रंट में इसका जो लाइटिंग सेक्शन है ना, ये आप देखोगे पूरा का पूरा एलईडी में मिलता है। यहाँ पे आपको कुछ डीआरएल्स मिलते हैं जिसमें टीवीएस का रॉनिन वाला एक आपको टी का लोगो बनाया हुआ, काफ़ी अच्छा डीआरएल्स है। इसके बाद अभी इसको स्टार्ट करके दिखाते हैं इसका पूरा प्रॉपर इसका जो लाइटिंग सेक्शन है ना वो कैसा है। अभी मैं आपको एक बार इसको स्टार्ट करके दिखा देता हूँ। यहाँ से चेकआउट करना है आप, एक बार स्टार्ट कर दिया मैंने। स्टार्ट करने के बाद इसका जो हेडलाइट है ना वो हाई बीम पे और ये पास साइड पे देख रहे हो लाइटिंग सेक्शन इसका काफ़ी ज़्यादा अच्छा आपको इसका टीवीएस का लाइटिंग सेक्शन मिलता है। इसके साथ साथ टर्न इंडिकेटर सेक्शन की मैं बात कर लूँ तो यहाँ पे आपको जो टर्न इंडिकेटर मिलेगा वो आपको प्रॉपर एलईडी सेटअप में टर्न इंडिकेटर मिलता है और इसमें आपको हजार्ड के भी फंक्शन मिलते हैं। ये देखो आप एक साइड में ही दोनों का हजार्ड एक बार में ओपन कर सकते हो कुछ इस तरीके से, काफ़ी अच्छा परफॉर्मेंस रहता है। इसके साथ साथ बात करते हैं यहाँ पे सबसे पहले इसके सस्पेंशन की ना, तो यूएसडी में आपको 41 mm के डायमेंशंस के साथ इसका फ्रंट का डाउन साइड का सस्पेंशन मिलता है। ये जो सस्पेंशन देख रहे हो ना, फ्रंट में ही आपको यूएसडी टाइप का आपको सस्पेंशन मिलता है जो कि काफ़ी अच्छा है। फ्रंट की टायर सेक्शन की मैं बात कर लूँ तो यहाँ पे आप देखोगे 110 बाई 70 आर 17 इंच के साथ आपको फ्रंट में इसका टायर सेक्शन देखने को मिलेगा।
और इसके जो एलॉयज के डिज़ाइन है ना वो आपको काफ़ी ज़्यादा स्पॉटी लगता है, मतलब भाई लगता ही नहीं है कि ये शोरूम से ये मॉडिफाई करा गया है, मतलब कंपनी फिटेड ये सारा चीज़ है। या आपको लगेगा कि आप आफ्टर मार्केट कहीं से मॉडिफाई कराए हो। और यहाँ पे इसका जो डिस्क ब्रेक देखोगे वो आपको 300 mm के साथ आपको यहाँ पे इसका फ्रंट का डिस्क मिलता है देखने के लिए। सिंगल चैनल एबीएस है, आपको यहाँ पे देखोगे सिंगल चैनल एबीएस मिलता है इसमें। इसके साथ साथ इसका सस्पेंशन काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन सस्पेंशन है। एलॉयज़ की तो कहना ही नहीं है, आप दूर से देखोगे तो पूरा का पूरा आपको मॉडिफाइड टाइप से आपको एलॉयज़ मिलता है। और इसके साथ साथ फ्रंट के फेंडर की मैं बात करूँ तो यहाँ पे आपको ये देख रहे हो काफ़ी अच्छे बिल्ड क्वालिटी के साथ आपको इसका फ्रंट का फेंडर सेक्शन देखने को मिलेगा। और वहीं बात करते हैं इसके इंजन सेक्शन की, तो यहाँ पे आपको 225 सीसी का सिंगल सिलेंडर फोर स्ट्रोक का आपको यहाँ पे इसका इंजन देखने को मिलता है, जो कि मैक्सिमम पावर आपको 20.4 पीएस का मैक्सिमम पावर प्रोवाइड कराती है। और लगभग लगभग 19.93 mm का आपको यहाँ पे इसमें मैक्सिमम टॉर्क देखने को मिलेगा। और इसके साथ साथ आप यहाँ पे इसका हॉर्न सेक्शन देखोगे ना तो आपको ये सिंगल टाइप के इसके हॉर्न मिलते हैं। ये जो आपको यहाँ पे हॉर्न दिख रहा होगा ये आपको सिंगल टाइप के हॉर्न मिलेंगे। अभी मैं एक बार आपको वो भी चेकआउट करा देता हूँ। देख रहे हो, अरे भाई सिंगल टाइप का हॉर्न है बट काफ़ी ज़्यादा लाउड आपको इसका हॉर्न देखने को मिलता है। इसके साथ साथ आपको इस साइड से मैं बात कर लूँ तो यहाँ पे आप देखोगे काफ़ी हेवी टाइप का आपको इसका 225 सीसी का आपको इसका इंजन देखने को मिलता है। ओवरऑल अगर इसकी लेंथ की बात करें तो 2040 mm के आसपास इसकी ओवरऑल लेंथ मिलती है। हाइट की बात करें तो 1170 mm की हाइट मिलती है और सीट हाइट की बात करें तो सात सौ पंचानवे mm के आसपास इसकी सीट हाइट भी देखने को मिलती है। ग्राउंड क्लियरेंस की बात करें तो 181 mm के आसपास इसकी ग्राउंड क्लियरेंस मिलेगी। और टोटल कर्व वेट जो है इस बाइक का ना वो आपको 159 केजी के आसपास आपको ये tvs Ronin का कर्व वेट मिलता है। फ्यूल टैंक की बात करें तो यहाँ पे आप देखोगे कि काफ़ी अच्छा आपको बड़ा सा फ्यूल टैंक मिलता है, जिसमें इसका जो घोड़ा है ना, इसका जो हॉर्स है, इसको आपको क्रोम के बैजिंग में ही देखने को मिलता है। ई ट्वेंटी के साथ मिलेगा, B S six phase two E twenty flex fuel O B D two के नॉर्म्स पे है। फोर्टीन लीटर का आपको इसके फ्यूल टैंक का कैपेसिटी मिलता है। और सस्पेंशन की बात करें ना तो यहाँ पे आप देखोगे मोनोशॉक टाइप का seven step adjustable pre load type का आपको सस्पेंशन मिलता है, जिसको आप अपने वेट के अकॉर्डिंग एडजस्ट भी कर सकते हो। साथ ही साथ इसके रियर टायर सेक्शन की मैं बात करूँ तो 130 बाई सेवेंटी are seventeen inch के साथ आपको इसका पीछे का टायर मिलता है। और वहीं ब्रेकिंग सिस्टम की बात करें तो लगभग लगभग 240 mm के आसपास आपको इसका ब्रेकिंग मिलता है। ये जो ब्रेकिंग आप देख रहे हो 240 mm के आसपास आपको इसका फ्रंट का ब्रेकिंग सिस्टम देखने को मिलता है। इसके साथ साथ पीछे की लाइटिंग सेक्शन की मैं बात करूँ तो प्रॉपर आपको एलईडी सेक्शन में आपको लाइट मिलता है। हजार्ड लाइट आपको देखोगे तो पूरा एलईडी सेटअप में मिलता है। एग्जॉस्ट की बात कर ले तो एग्जॉस्ट आप देखोगे कुछ इस तरीके से आपको यहाँ पे एग्जॉस्ट है। अभी आपने एग्जॉस्ट सुना था, इसका साउंड कैसा लगा था आपको इसका साउंड आप हमें वो भी कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। और इसके साथ साथ यहाँ पे इसकी ब्रेकिंग सिस्टम की बात करें ना तो कुछ इस टाइप से आपको ब्रेकिंग मिलता है, सिंगल चैनल एबीएस मिलता है। रियर में आपको एबीएस नहीं मिलता है, आपको सिर्फ और सिर्फ फ्रंट में एबीएस मिलता है। सीटिंग क्वालिटी की बात करें तो सीटिंग क्वालिटी आप देखोगे कि ये जो कंफर्टनेस है ना, ये देख रहे हो कुशनिंग इसका काफ़ी बेस्ट आपको यहाँ पे इसका कुशनिंग देखने को मिलता है। ग्रैब हैंडल कुछ इस टाइप से मिलता है। पीछे में आपको टीवीएस का क्रोम के बजिंग मिलेगा। और यहाँ पे इसके मीटर कंसोल में Features चलिए आपको वन बाई वन करके बताते हैं। सबसे पहले तो लेफ्ट हैंडल बार में pass light, high beam, low beam, turn indicator, horn, काफ़ी तगड़ा हॉर्न है। हैंडल बार जो है वो काफ़ी ज़्यादा लंबा है। इसके साथ इंजन किल स्विच, मोड मिलता है, हजार्ड का ऑप्शन मिलता है और ये सेल्फ का ऑप्शन मिलता है। अब ये मोड से कौन सा आपको स्पोर्ट्स मोड और क्या लगेगा आपको मैं दिखा देता हूँ। ये देखो, ये मैंने मोड को प्रेस किया, ये मोड को प्रेस किया, यहाँ पे ये जो है ना, ये सिर्फ और सिर्फ दो ही मोड है, अर्बन मोड और एक आपको रेन मोड मिलता है। बस दो मोड मिलता है। गियर शिफ्ट एडवाइजर मिलता है, ऑडोमीटर मिलता है, trip meter, fuel gauge, timing, speedometer, RPM limit, neutral, engine malware function, fuel gauge का, हजार्ड लाइट का, एबीएस लाइट का और मोड और सेट आप यहाँ से इसमें कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें हो गई। ये देखो रेन मोड और अर्बन मोड, ये देखे रेन मोड लग गया, अब ये अपना अर्बन मोड लगेगा। तो इसमें मेनली दो तरह का मोड है जिसमें रेन मोड और अर्बन मोड के साथ आती है। काफ़ी ज़्यादा अच्छा है tvs Ronin, चलाने में बिल्कुल अच्छा लगा, मज़ा आया चलाने में, ज़मीन पकड़ के चल रहा था। इसके साथ साथ इसकी प्राइस की बात करें तो ये जो ब्लैक कलर में आप देख रहे हो ना, इसका जो On Road Price है वो वन लाख एटी थ्री थाउजेंड के आसपास हमारे यहाँ डाल्टनगंज शारदा टीवीएस में इस tvs Ronin की On Road Price रखी गई है। तो कैसी लगी आपको tvs Ronin की ये बाइक, आप हमें कमेंट में बताइएगा। और Milege की बात कर ले तो लगभग लगभग 48 टू 50 किलोमीटर पर लीटर के हिसाब से आपको ये tvs Ronin Milege भी देने वाली है। तो पहली बात, अगर आप चैनल पर पहली बार होगे तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन को दबा लेना। और ये वीडियो आपको कैसी लगी आप हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। चलिए आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।